हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल NS1 classes पर। फ्रेंड्स, आ, कल जो है थोड़ा सा लाइट इशू हो गया था, इसके वजह से झारखंड जीएस की क्लास नहीं हो पाई थी और वही इशू शाम में भी हो रहा था, लेकिन जियोग्राफी की जो क्लास है वो हो गई थी, लेकिन मैथ्स की क्लास नहीं हो पाई थी। ठीक है, तो जो जियोग्राफी की जो क्लास है उसमें आपका जो कॉस्मोलॉजी है, कॉस्मोलॉजी, ठीक है, वो अभी पढ़ाई हो रहा है उसमें। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि ये टॉपिक हम कंप्लीट कर ले वहाँ से, तो आप हमारे साथ शाम में छः बजे, कितने बजे? छः बजे, ठीक है, छः बजे आप हमारे साथ में जुड़िए। ठीक है, आप वहाँ पे आप अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। और आज से जो है वो सौर मंडल स्टार्ट होने वाला है, तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़िए और अपने सिलेबस को भी कंप्लीट कीजिए जल्दी जल्दी। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम्स जो हैं वो होने वाली है। चलिए अब हम चलते हैं झारखंड जीएस की ओर, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं क्या, तो झारखंड में परिवहन प्रणाली। इसके पहले हमने क्या पढ़ा था, तो झारखंड के उद्योग को पढ़ा था, जिसके शायद दो क्लासेस आई थी। ठीक है, और झारखंड में परिवहन प्रणाली, इसमें भी आपकी लगभग दो क्लासेस होंगी, क्योंकि इसमें भी आपका राष्ट्रीय राजमार्ग है, उसके बाद राजकीय राजमार्ग है, कुछ जिला सड़कें हैं, कुछ अंतर्राष्ट्रीय सड़कें, तो वो सब हमें पढ़ने में थोड़ा टाइम लग जाएगा। दो क्लासेस हो, हो सकती हैं। ठीक है, चलिए सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस में क्या है, झारखंड की अर्थव्यवस्था का परिचय हमने कंप्लीट कर लिया, झारखंड में खनिज संसाधनों को भी पढ़ लिया है, झारखंड के उद्योग को भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब अगली अब जो है बारी किसकी है, तो झारखंड के परिवहन प्रणाली की। किसकी बारी है, झारखंड के परिवहन प्रणाली की। तो झारखंड में परिवहन प्रणाली, परिवहन का मतलब क्या समझते हैं, परिवहन का मतलब क्या समझ में आता है, तो परिवहन जो है एक ऐसी सेवा है या ऐसी सुविधा है जिसके माध्यम से, जिसके माध्यम से हम किसी भी विनिर्मित वस्तुओं को या अपनी चल संपत्तियों को भौतिक रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले जा सकते हैं। ठीक है, आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि परिवहन, परिवहन एक ऐसी, एक मिनट, परिवहन एक ऐसी सेवा है, एक ऐसी सेवा अथवा सुविधा है, सुविधा है जिसके माध्यम से, जिसके माध्यम से।
हम, जिसके माध्यम से हम विनिर्मित वस्तुओं विनिर्मित वस्तुओं तथा अपनी चल संपत्ति को, तथा अपनी चल संपत्ति को भौतिक रूप से, भौतिक रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं, पर ले जा सकते हैं। ठीक है, यानी कह सकते हैं हम क्या कि परिवहन जो है ये क्या है, प्रगति का प्रतीक है। परिवहन क्या है, प्रगति का प्रतीक है। वो कैसे? तो आपने देखा होगा कि जिस राज्य में या जिस देश में परिवहन की सुविधा है, परिवहन की अच्छी खासी सुविधा है, वो एक क्या होता है तो उन्नत देश होता है या उन्नत राज्य होता है, उन्नत राज्य होता है। जिस राज्य में या जिस देश में परिवहन की सुविधा है, यानी कि आने जाने की सुविधा है, अपने सामानों को ले जा सकते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया यहाँ पे, शायद मैंने बैक किया इसके वजह से कुछ हो गया यहाँ पे। एक मिनट, आप इसे वापस लिख लीजिए, ठीक है, अपनी चल संपत्ति, ठीक है, चलिए हो गया। उन्नत देश या उन्नत राज्य जहाँ पे परिवहन की अच्छी खासी सुविधा है, ठीक है, वह क्या कहलाता है, तो उन्नत देश या उन्नत राज्य माना जा सकता है, ठीक है। परिवहन के तीन मार्ग होते हैं, परिवहन के, परिवहन के तीन मुख्य मार्ग होते हैं, परिवहन के तीन मुख्य मार्ग क्या क्या, तो स्थल, स्थल, वायु और जल। स्थल, वायु और जल, इन तीन मार्गों के माध्यम से परिवहन किया जा सकता है। लेकिन झारखंड में जल परिवहन की सुविधा है क्या? झारखंड में जल परिवहन की सुविधा है क्या? नहीं, झारखंड में जल परिवहन की सुविधा नहीं है, या बोल सकते हैं है भी तो नगण्य है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो वाटर ट्रांसपोर्ट जो है बहुत ही कम ही होता है, ठीक है, क्योंकि पहली बात क्या कि झारखंड जो है वो लैंडलॉक है, ठीक है, झारखंड जो है लैंडलॉक है क्योंकि ये किसी भी समुद्री सीमा से टच नहीं करता। इसके सारे अगल बगल क्या है तो राज्य स्पर्श करते हैं, अदर राज्य स्पर्श करते हैं, किसी भी तरीके से ये किसी भी तरह से ये समुद्र से टच नहीं करता। ये रहा पहला बात। अब रहा दूसरा बात क्या कि मान लीजिए कि नदियों के द्वारा अगर जो छोटे मोटे नाव जो चलते हैं, छोटे मोटे नाव जो चलते हैं वो भी यहाँ पे उतना सुगम्य नहीं है, ठीक है। तो कहा जा सकता है कि जल की, जल का परिवहन जो है, जल परिवहन की जो सुविधा है झारखंड में वो नगण्य है, ठीक है। इतना समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। तो झारखंड में, झारखंड में परिवहन को, झारखंड में परिवहन को तीन वर्गों में, तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है, तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। झारखंड में परिवहन को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है, तो इसमें तो वाटर ट्रांसपोर्ट आएगा नहीं, तो क्या क्या आएगा? तो पहला नंबर है किसका? सड़क परिवहन का, सड़क परिवहन का, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं तो रोड ट्रांसपोर्ट या रोड ट्रांसपोर्टेशन, रोड ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। दूसरा क्या हुआ तो रेल परिवहन, दूसरा क्या है रेल परिवहन, ठीक है, रेलवेज, इसके द्वारा भी मालों को ले जाया जाता है। तीसरा क्या है तो वायु परिवहन, तीसरा क्या है वायु परिवहन, ठीक है, air transportation, air transportation, air transportation, ठीक है। झारखंड में परिवहन को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया? तीन भागों में। क्या क्या? सड़क परिवहन, रेल परिवहन और वायु परिवहन, ठीक है, सड़क परिवहन, रेल परिवहन और वायु परिवहन। अब हम बात करते हैं सबसे पहले सड़क परिवहन की, तो इसको भी चार भागों में बांटा गया है। सड़क परिवहन को भी चार भागों में बांटा गया है। तो ये सड़क परिवहन को चार कौन कौन से भागों में बांटा गया है? <clears throat> अरे किसमें किसमें बांटा गया है? तो पहला जो है, इसका कलर जरा हम चेंज कर लेते हैं।
पहला जो है वो क्या है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय, ये कैसा लिखा रहा है, एक मिनट, पहला कौन सा? राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग जिसे हम क्या कहते हैं? तो नेशनल हाईवे। क्या कहते हैं इसे हम? नेशनल हाईवे, ठीक है, एनएच, ठीक। दूसरा क्या हुआ? <clears throat> राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, state highway, state highway SH, ठीक है। उसके बाद क्या आया? तो जिला सड़कें, जिला सड़कें, डिस्ट्रिक्ट रोड्स, डिस्ट्रिक्ट रोड्स, ठीक है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग, अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग, international highways, international highway, international highway. सड़क परिवहन को कितने भागों में बांटा गया? चार भागों में, राष्ट्रीय राजमार्ग, नेशनल हाईवे, राजकीय राजमार्ग, स्टेट हाईवे और जिला सड़कें, डिस्ट्रिक्ट रोड्स और अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग, इंटरनेशनल हाईवे, ठीक है। तो बात करते हैं पहले नंबर की, जिसमें कौन आएगा? तो राष्ट्रीय राजमार्ग। पहले नंबर पे कौन आएगा? राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग जिसे क्या कहते हैं? नेशनल हाईवे। क्या कहते हैं? National highway. राष्ट्रीय राजमार्ग वे सड़कें होती हैं जिन्हें केंद्र सरकार के द्वारा निर्मित किया जाता है। इन्हें किसके द्वारा निर्मित किया जाता है? तो केंद्र सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा निर्मित, निर्मित तथा अनुरक्षित, निर्मित तथा अनुरक्षित, यानी कि इसका देखभाल जो है किसके द्वारा किया जाता है? केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है। या आप कह सकते हैं क्या कि राष्ट्रीय राजमार्ग वे सड़कें होती हैं जो एक से अधिक राज्यों से गुजरकर वो क्या करती हैं? तो महत्वपूर्ण भागों को जोड़ती हैं। एक या एक से अधिक राज्यों से गुजरकर वो क्या करती हैं? तो महत्वपूर्ण मार्गों को क्या करती है? वो जोड़ती हैं, ठीक है। इसका देखभाल किसके द्वारा किया जाता है? केंद्र सरकार के द्वारा, ठीक है। इसमें होता क्या है कि राष्ट्रीय राजमार्ग के लिए सड़कों का चयन कौन करता है? राष्ट्रीय राजमार्गों के लिए सड़कों का चयन कौन करता है?
सड़कों का चयन कौन करता है? तो ये चयन करती है राज्य सरकार। सड़कों का चयन कौन करती है? राज्य सरकार। उसके बाद घोषणा किसके द्वारा कर दिया जाता है? तो केंद्र सरकार के द्वारा। केंद्र सरकार के द्वारा उसे राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित कर दिया जाता है, ठीक है। चयन किसके द्वारा हुआ? राज्य सरकार के द्वारा। घोषणा किसके द्वारा हुआ? तो केंद्र सरकार के द्वारा। इसी में आप एक नोट बना के लिखिए क्या कि जैसे मान लीजिए चिड़ियाघर ही है, तो चिड़ियाघर के लिए उसकी देखभाल के लिए एक प्राधिकरण का नाम मैंने बताया था आपको। उसी तरह राजमार्गों की देखभाल के लिए एक प्राधिकरण बनाया गया है जिसका नाम है क्या? तो national highways authority of India, ठीक है। यहाँ पे आप नोट बना के लिखिए कि राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्गों, राष्ट्रीय राजमार्गों की देखभाल के लिए, देखभाल के लिए, के लिए एक प्राधिकरण, एक प्राधिकरण बनाया गया है, एक प्राधिकरण बनाया गया है जिसका नाम क्या है? National highway authority of India, N H A I, ठीक है। लिख सकते हैं इसका full form national highway, national highway authority, authority of India, national highway authority of India, ठीक है। जिसका गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। इसका गठन कब हुआ? उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। उसी प्रकार राज्य में राजमार्गों की देखभाल के लिए भी एक प्राधिकरण बनाया गया है, ठीक है। लिख लीजिए यहाँ पे कि राज्य में राजमार्गों, राज्य में राजमार्गों की देखभाल के लिए, देखभाल के लिए एक प्राधिकरण बनाया गया, एक प्राधिकरण बनाया गया है, बनाया गया है। उसका नाम क्या है? तो S H A I, state highway authority of India, ठीक है। अगले पेज पे लिख देते हैं एस एच ए आई, ठीक है। फुल फॉर्म क्या होगा उसका? State highway, state highway authority, state highway authority of India, state highway authority of India. जिसका गठन कब किया गया? तो इसका गठन किया गया है आपका 2015 में। इसका गठन कब किया गया है? 2015 में, ठीक है।
बात करते हैं कि अगर आपको पूछ दिया जाए कि झारखंड का जब गठन हुआ था, कब हुआ था? पंद्रह नवंबर 2000 में, ठीक है। झारखंड का जब गठन हुआ था उस समय नेशनल हाईवे की कुल लंबाई कितनी थी? झारखंड राज्य के गठन के समय नेशनल हाईवे की लंबाई कितनी थी? तो उसकी लंबाई थी कितनी? 1606 किलोमीटर, ठीक है। आप लिख सकते हैं क्या कि झारखंड राज्य के गठन के समय, झारखंड राज्य के गठन के समय, झारखंड राज्य के गठन के समय नेशनल हाईवे की लंबाई, नेशनल हाईवे की लंबाई कितनी थी? तो 1606 किलोमीटर। कितना था? 1606 किलोमीटर था। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 के अनुसार, 2022-23 के अनुसार यहाँ पे लिख लीजिए, इकोनॉमिक सर्वे, इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 के अनुसार अभी इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी कुल लंबाई 3340 किलोमीटर है। कितना है? 3340 किलोमीटर। इसे आप याद रखिएगा। राज्य में कुल राज्य में कुल राष्ट्रीय राजमार्ग कितने हैं? राज्य में कुल राष्ट्रीय राजमार्ग कितने हैं? राष्ट्रीय राजमार्ग कितने हैं? तो कुल राजमार्गों की संख्या कितनी है? तीस। कुल राजमार्गों की संख्या कितनी है? तीस, ठीक है। झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्ग में परिवर्तन हुआ, झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों में परिवर्तन हुआ और परिवर्तन के बाद, परिवर्तन के बाद जो आपकी एन एच ट्वेंटी जो है, एन एच ट्वेंटी परिवर्तन के बाद एन एच ट्वेंटी जो है वो झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। क्या है ये? झारखंड का, झारखंड का सबसे लंबा, झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है। जिसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई जो है वो तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ इक्यानवे पॉइंट छः किलोमीटर है। इसकी लंबाई कितनी है? तीन सौ इक्यानवे पॉइंट छः किलोमीटर, ठीक है। यह कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो यह कुल छः जिलों से होकर गुजरती है। कितने जिलों से होकर गुजरती है? हम्म, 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 हम्म।
यह कुल छः जिलों से छः जिलों से होकर गुजरती है। छः जिलों से होकर गुजरती है। कौन कौन से जिले हैं? तो कोडरमा, कोडरमा, ठीक है, हजारीबाग, कोडरमा, हजारीबाग, रामगढ़, कोडरमा, हजारीबाग, रामगढ़, रांची, खूंटी, एक मिनट, रांची, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम। कुल कितने जिले हुए? छः जिले। कोडरमा, हजारीबाग, रामगढ़, रांची, खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है। देखिए, जब परिवर्तन नहीं हुआ था, राष्ट्रीय राजमार्गों में जब परिवर्तन नहीं हुआ था उस समय, यानी कि परिवर्तन से पहले, परिवर्तन से पहले, परिवर्तन से पहले झारखंड का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन था? झारखंड का सबसे लंबा, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा था? राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा था? तो वो था N H thirty three, N H thirty three. कौन सा था? एन एच थर्टी थ्री था, ठीक है। इसे ही क्या कहा जाता था? तो झारखंड की जीवन रेखा कहा जाता था। क्या कहा जाता था इसे? झारखंड की जीवन रेखा, life line of Jharkhand, Jharkhand की जीवन रेखा, ठीक है। क्या कहा जाता था इसे? झारखंड की जीवन रेखा कहा जाता था, जिसकी लंबाई कितनी ही थी? तो तीन सौ तैंतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर, तीन सौ तैंतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर, ठीक है। लंबा का तो बात हो गया, ठीक है। वर्तमान में कौन सा है? तो एन एच ट्वेंटी है, मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। तो अभी वर्तमान में कौन है? तो एन एच ट्वेंटी है। तो अगर मान लीजिए आपको लंबा पूछ सकता है तो आपको छोटा भी तो पूछा जा सकता है। तो वहीं पे एक नोट कर लीजिए क्या कि झारखंड का, झारखंड का सबसे छोटा, झारखंड का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? झारखंड का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो one forty three H, one forty three है, जिसकी लंबाई कितनी है? तो six point five zero kilometre, ठीक है। ये क्या है? तो सब झारखंड का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं राष्ट्रीय राजमार्गों की। झारखंड में कौन-कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? तो मैंने आपको नंबर कितना बताया था? तीस।
टोटल कितने हैं? तीस राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, ठीक है। बात करते हैं, देखिए मैं एक दो एग्जांपल आपको बता देती हूँ, बाकी जो है तीसों का लिस्ट जो है, जो टोटल जो तीस आपके राष्ट्रीय राजमार्ग है, इसकी लिस्ट जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, ठीक है, जिसका नाम क्या है तो NS1 classes. तो आप वहाँ इसे कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> एक या दो मैं आपको एग्जांपल बता दूंगी कि उसे बनाना कैसे है। आपके लिए एक होमवर्क होगा उसी में क्या कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो नेशनल हाईवेज जो हैं, नेशनल हाईवेज जो हैं, ठीक है, नेशनल हाईवेज को बाय मैपिंग आपको क्या करना है तो रीड करना है। बाय मैपिंग जो है आपको उसको स्टडी करना है, उसको एक मैप में दर्शाना है। जैसे मैं अभी आपको दर्शा के एक ठो बता देती हूँ, एक या दो ठो। चलिए पहले पहले नंबर में बात कर लेते हैं। पहला कौन सा है तो N H one hundred fourteen A, N H one hundred fourteen A, ठीक है। एक मिनट, गिर हो गया। One hundred fourteen A, N H one hundred fourteen A, ठीक है। इसकी कुल लंबाई कितनी है? कुल लंबाई कितनी है? इसकी कुल लंबाई 310 किलोमीटर है। कुल लंबाई कितनी है? 310 किलोमीटर, ठीक है। लेकिन अगर केवल झारखंड में बात करें तो, तो केवल झारखंड में कितना है तो दो सौ अंठानवे किलोमीटर। केवल झारखंड में कितना है? दो सौ अंठानवे किलोमीटर, ठीक है। यह किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो यह दो राज्यों से होकर गुजरती है, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल और झारखंड, पश्चिम बंगाल और झारखंड, ठीक है। देखिए अगर आपको इसका विस्तार पूछेगा कि ये कौन-कौन से क्षेत्रों से होकर गुजरती है तो इसका नाम लिख लीजिए आप, कौन-कौन सा, शिकारी पहाड़ी, एक मिनट, शिकारी पाड़ा है, ठीक है, शिकारी पाड़ा, दुमका, शिकारी पाड़ा, दुमका, लकड़ा पहाड़ी, लकड़ा पहाड़ी, ठीक है, जामा, जरमुंडी, चौपा मोड़, चौपा मोड़, देवघर, देवघर, सारठ, देवघर, देवघर, सारठ, मधुपुर, गिरिडीह और डुमरी, ठीक है। तो ये निकलता कहाँ से? ये निकलता है डुमरी से, ठीक है। जैसे बाय मैपिंग मैं आपको यहीं पे शो करा देती हूँ, अभी नेक्स्ट पेज में जाने से गड़बड़ हो सकता है कुछ।
देखिए इसमें है क्या, मान लीजिए कि ये गिरिडीह वाला क्षेत्र है, तो यहीं पे क्या है आपका डुमरी है, तो ये क्या करता है, इधर से धनबाद होते करते ये क्या कर देता है, ये पश्चिम बंगाल में आपका मिल जाता है, ठीक है। तो जैसे कभी भी अगर आपको इस जो होमवर्क दिया गया है इसमें आपको करना क्या है, तो आपको गूगल पे जाके सर्च करना है पहले, ठीक है। जैसे किसी का नाम है, जैसे एन एच वन हंड्रेड फोर्टीन मैंने लिया, आप ले सकते हैं एन एच ट्वेंटी ले सकते हैं, एन एच एटीन ले सकते हैं, ठीक है। और उसमें जाके आप सीधे चले जाइए कहाँ पे, पे मैपिंग में चले जाइएगा। कहाँ चले जाइएगा, मैपिंग में। यहाँ मैंने दो रखा था इमेज, वो पता नहीं शायद डिलीट हो गया है, आपको दिखाना था, ठीक है। कोई नहीं, अब मैं अगले क्लास में इसे दिखा दूंगी, ठीक है। तो गूगल में जाके आपको क्या करना है, उसमें मैपिंग करना और उसी जगह पे आपको इस तरह का फॉर्म आएगा, ठीक है। और वहीं से आपको क्या करना है, तो नोट डाउन करना है, क्योंकि टोटल जो है तीस जो राष्ट्रीय राजमार्ग है तीस है। अगर मैं इसे लेके अगर बैठ जाऊंगी तो आपकी आगे की क्लास फिर नहीं होगी, इसीलिए मैंने आपको इसे होमवर्क में दिया है, ठीक है। चलिए और एक हम ले लेते हैं, दूसरा कौन सा है, तो दूसरा एन एच एटीन, दूसरा कौन सा है, एन एच एटीन, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई है दो सौ पंद्रह पॉइंट पाँच किलोमीटर। लंबाई कितनी है, दो सौ पंद्रह पॉइंट पाँच किलोमीटर, ठीक है। यह तीन राज्यों से होकर गुजरती है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, ठीक है। इसका विस्तार क्षेत्र कहाँ कहाँ है, इसका विस्तार क्षेत्र कहाँ कहाँ है, तो चांडिल, घाटशिला, चांडिल, घाटशिला और बहरागोड़ा, चांडिल, घाटशिला और बहरागोड़ा, ठीक है। ये निकलती कहाँ से, तो ये गोविंदपुर से निकलती है, गोविंदपुर धनबाद। निकलती कहाँ से है, गोविंदपुर से, ठीक है। तो एक मैप इसमें भी हम ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये धनबाद वाला जो क्षेत्र है, यहाँ नहीं लेते हैं, थोड़ा साइड में ले लेते हैं। जो धनबाद वाला जो क्षेत्र है, यहाँ से ये गुजरते हुए कहाँ चली जाती है, तो पश्चिम बंगाल की ओर। उसके बाद फिर ये यहीं से क्रॉस करके कहाँ चली जाती है, तो उड़ीसा की ओर चली जाती है, ठीक है। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, ये गूगल पे ही मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे हम चलते हैं। अगला एक और नोट बना के लिखिए, क्या मैंने आपको शायद बताया नहीं है, सड़क घनत्व तो मैंने आपको नहीं बताया था, ठीक है। तो ये लास्ट में मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा याद आ गया था, ठीक है। सड़क घनत्व, सड़क घनत्व का मतलब क्या होता है कि एक हज़ार किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र पे एक हज़ार एक हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर, वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर सड़क की लंबाई, क्षेत्र पर सड़क की लंबाई, सड़क की लंबाई, ठीक है। एक हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर किसकी लंबाई, तो सड़क की लंबाई कितनी है, तो एक सौ अड़सठ पॉइंट सेवन जीरो किलोमीटर, एक सौ अड़सठ पॉइंट सेवन जीरो किलोमीटर, ये है सड़क घनत्व। ये एग्जाम में पूछा जाता है सड़क घनत्व का अर्थ क्या है, तो एक हज़ार किलो वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर सड़क की कितनी लंबाई है, ठीक है। तो उसे आप याद रखिएगा और जो होमवर्क मैंने आपको दिया वो आप कंप्लीट कर लीजिएगा। बाकी जो उसका लिस्ट जो है आपको, जो तीसों का जो लिस्ट है वो कहाँ मिल जाएगा, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे। मैंने आपको बताया पहले भी और मैं अभी भी आपको इसे बता रही हूँ कहाँ मिलेगा, NS1 classes में, ठीक है। तो आज का क्लास बस इतना ही है, ठीक है। हमने अभी क्या पढ़ा, तो राष्ट्रीय राजमार्ग पढ़ा, राष्ट्रीय राजमार्ग पढ़ा। अगले क्लास में हम राजकीय राजमार्ग पढ़ेंगे और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट राज्य, डिस्ट्रिक्ट जो आपके रोड हैं, डिस्ट्रिक्ट रोड और अंतर्राष्ट्रीय जो मार्ग है वो हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और आपको एक बार फिर से मैं बता देना चाहती हूँ कि शाम में छः बजे, शाम में छः बजे ज्योग्राफी की क्लासेस हो रही हैं, जिसमें आपका सौरमंडल पढ़ाया जा रहा है जो कॉस्मोलॉजी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो आप, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है हमसे जुड़े, क्लासेस लाइव होती हैं, आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद लगा होगा ये तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, बिल्कुल भी लाइक नहीं करते हैं आप लोग, अब पता नहीं आप लोग भूल जाते हैं कि क्या होता है, आप लोग को हमको समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो एक लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी किया कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि अधिक से अधिक लोग पढ़ पाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.